बिस्मिल्लाहिरराह्मान इरहीम, असलाम लिएकोम, मेरा नेम है सल्मान, और मैं आपका कंप्यूटर टीचर, तो मैं आपको पढ़ाऊँगा क्लास टेंथ की कंप्यूटर, तो सबसे पहले हमारे पास हमारे सामने computer की 10th class की book जो है वो उसके chapters जो है वो open है तो आज हमने chapter number 1 से start करना है जिसका name है problem solving इससे पहले कि मैं chapter की तरफ जाऊं chapter के name से ही या idea हो रहा है कि इसमें हमने क्या पढ़ना है chapter का name है problem solving अब मैं आपको बताऊं कि problem solving में हम क्या करते हैं और कैसे करते हैं actual में सबसे पहले हम ये बात जानेंगे कि problem क्या है obviously हम जानते है problem में एक मसले का name है जो कि हमें daily basis पे हमारे घरों में हमारे schools में means that हर किसी field में हमें different problems का जो है वो सामना करना पढ़ता है तो अब हमने क्या पढ़ना है कि उन problems को solve कैसे करते हैं तो उसको solve करने के कुछ methods हैं जो के computer ही हमें बताता है अगर वो methods हमें आ जाएं तो हमें पता चल जाता है कि हमने problem को कैसे solve करना है तो problem solving में सबसे पहले हम ये define करते हैं कि problem क्या है problem define करने के बाद हम उसकी requirements define करते हैं कि इस problems के अंदर क्या क्या requirements given है requirements के बाद फिर हम उसको analyze करते हैं problems को कि actual में problem क्या है और क्यूं है और कहां पे है जब हमें इन बातों के answers मिल जाएं तो फिर हम finalize करते हैं हम flow chart और algorithm बनाते हैं flow chart और algorithm क्या होता है flow chart जो होता है वो हमारे पास एक graphical representation होती है means that एक हमारे पास graph बना होता है उसी problem को solve करने के methods उसके अंदर लिखी होते हैं ये ज़रा easy होता है क्योंकि इसमें graph के थुरू हम उससे help ले सकते हैं कि हमने अब किस step को perform करना है और कैसे करना है और उसके बाद algorithm क्या होता है algorithm और flow chart ये दोनों same है लेकिन difference सिर्फ ये है कि flow chart में हमारे पास एक graph बना होता है एक picture होती है और algorithm में हमने steps लिखे होते हैं कि number one पे हम क्या करेंगे input देंगे number two पे हम देखेंगे कि वो कैसी है बला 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 मतलब just algorithm में हम steps लिखते हैं और flow chart में हम उनही steps की एक diagram बना लेते हैं और फिर बाद में हम उसको apply करते हैं अच्छा जब ये सारे काम हो जाएं तो फिर हम क्या करते हैं फिर हम एक program लिखते हैं means that coding करते हैं अच्छा आप confused नहों कि मैं ये क्या बातें कर रहा हूँ कहां से कर रहा हूँ ये सारी chapters के अंदर given है मैं जिस्ट आपको थोड़ा introduction दे रहा हूँ तो जब ये सारी बातें finalize हो जाएं तो फिर हम एक छोटा सा एक program लिखते हैं जिसको हम coding भी कहते हैं फिर हम उस program को implement करते हैं फिर हम output देखते हैं तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम इस chapter में पढ़ेंगे तो start करते हैं इस chapter में क्या है जी तो हमारे पास chapter number one problem solving की पहले उसने introduction आपको दिया है introduction को पढ़ते हैं we solve problems and make decisions every day at home at work, at play and even at the general store वो करता है normally अगर देखें तो जो problems को हम face करते हैं वो normally हम हर दिन करते हैं अपने गर में, काम पे, खेलते वकत, एक store में मतलब ये problems आपको पता है जिन्दगी के हर stage पे आती है some problems and decisions are very challenging no doubt कुछ problems ऐसे होते हैं जिनको solve करना एक challenge बन जाता है और वो थोड़ी difficult होती है and require a lot of thoughts, emotions and research obviously जब problem थोड़ी सी tough आजए तो हमारा time भी लगता है हमारी effort भी लगती है तो ये सारी चीज़ें फिर हम उसको उसके बारे में research भी करते हैं however, whatever the natures of the problem is we always try to find multiple solutions so that we can have options to choose the best one वो कहता है no doubt के हमें कोई भी problem हो हम maximum ये कोशिश करते हैं के हम multiple solutions के find कर लें ताके उन solutions को फिर हम separately apply करें फिर उसमें से जो best solution होगा फिर हम उसको apply करते हैं 1.2 problem solving methods problem solving is a skill which can be developed by following a well organized approach वो कहता है problem solving एक skill है obviously अगर आप problem solve कर सकते हैं तो obviously एक बड़ी महारत की बात है which can be developed by following a well organized approach अगर आप problem solving की महारत रखते हैं अगर आप में वो skill है तो हम एक organized approach से हम उस पे अमल कर सकते हैं एक best way से programming is also a problem solving activity वो कहता है प्रोग्रामिक और problem solving वो कहता है ये दोनों same है obviously अगर आप प्रोग्रामिक कर सकते हैं तो आप problem solving भी कर सकते हैं और अगर आप problem solving कर सकते हैं प्रोग्रामिक भी कर सकते हैं, प्रोग्रामिक क्या है? प्रोग्रामिक एक्चुल में कोडिंग है, जो के हम different हम प्रोग्राम लिखते हैं, कोडिंग के थरू If you are a good problem solver, you have the potentials to become a good programmer वो कहता है, अगर आप अच्छे problem solver हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अच्छे programmer भी बन सकते हैं वो कहता है, हमारे पास कुछ methods हैं, जो आपने different जगा से पढ़े होंगे, business students learn to solve problems with the related system approach, obviously जो businessman है, वो business के बारे में ही पढ़ता है, और उसी के बारे में कोई problem हो तो उसको solve करता है, while engineering and science students use the engineering and scientific methods, obviously जो business student होते हैं, वो अपनी systems approach को use करते हैं, और जो engineering और science के students होते हैं, वो यहां तो engineering को use करता हैं, या scientific methods को use करते हूए अपनी problem को solve करते हैं, तो हर field अपनी difference problem रखती है, programmers use the software development methods, programmers जो होते हैं, वो normally software development का तरीका इस्तमाल करते हैं, जैसे हम software develop करते हैं, वो ही जो method होता है, वो ही हम इस्तमाल करते हैं, अब उसने कुछ steps बताय हुए हैं, steps क्या है, मारे पास, the following steps can be followed to solve any kind of problem, वो कहता है, अगर यह steps जो हैं, जो नीचे given हैं, यह मारे पास nine steps हैं, कहता है, कोई भी problem हो, in nine steps की help से हम उस problem को दूर कर सकते हैं, अब step number one क्या है, problem identification, जो कि मैंने पहले आपको बताया है, कि हमें पता होना चाहिए कि problem है क्या, अब ऐसा नहीं कि हमें पता है कि problem है, लेकिन यह idea ही नहीं कि problem क्या है, और कहां पे है, तो पता होना to specify requirements, अब obviously जब हमें problem पता चलेगी, तो हमें यह idea हो जाएगा कि इसकी requirements के हैं, जिसकी base पे problem ने दूर होना है, यह जिसकी वज़ा से problems आ रही है, ठीक हो गया, and step number three, analyze the problem, जब हमें problem पता चल जाए, उसकी requirements पता चल जाए, तो फिर हम analyze करते हैं, इसमें हम मसले का तजज़िया करते हैं, मतलब मसले को देखते हैं, उसके उपर थोड़ा सा process करते हैं, क्या यही मसला है, जब हमें यह तीन steps की समझ आ जाजाए तो तो फिर step number four पे हम चलते हैं, design algorithm and draft flow chart, जो कि मैंने आपको बता दिया है, algorithm में हम क्या करते हैं, हम steps लिख लेते हैं, write down कर लेते हैं, step number one, step number two, step number three, फिर उनको apply करते हैं, और flow chart क्या है, flow chart मैंने आपको बताया है, कि algorithm में हम write down कर लेते हैं, और flow chart में हम एक graph में लिख लेते हैं, means एक पिक्चर बना लेते हैं and step number five write the program means coding वो कहता है step number five पे जब हमें पहली four steps हमें पता चल जाएं तो फिर हम step number five पे क्या कर लेते हैं एक program बना लेते हैं जिसकी base पे हमने अपनी problem को solve करना है और जब program बन जाए फिर वो कहता है test and debug the program वो कहता है वो उस program को आप test करें कि क्या वो working कर रहा है and debug the program debug means आप उसमें देखें कोई error तो नहीं और अगर error है तो आप उसको remove करें step number seven implement the program अगर आपने test कर लिया है debug भी कर लिया है तो फिर हम क्या करते हैं फिर हम उसको install कर देते हैं system में उसको implement कर देते हैं step number eight maintain and update the program obviously install करने के बाद हम उसको maintain रखते हैं देखते रहते हैं कि कोई next version तो नहीं आया फिर हम उसको update करते रहते हैं and step number nine document the program जब हमें finalize हो जाए कि हमारा program बिल्गुल ठीक है तो फिर हम उसकी documentation बना देते हैं कि भाई हमने हमारा program जो था वो finalize हो चुका है final step पे हम उसकी document बना के फिर हम उसको जिसकी problem होती है फिर हम उसको दे देते हैं कि आपका solution इस software में है document में हम no doubt ये बता देते हैं कि आपने software को कैसे use करना है means that इसमें थोड़ी instructions होती है program के बारे में I hope so आपको ये समझा गई होगी और अगर नहीं समझा आए तो आप मुझे comment करें इन्शालला मैं आपको बताऊंगा आपको देए असलाम लीकुम